हेलो फ्रेंड्स, आज की अपनी इस वीडियो में मैं बात करूंगी एक ऐसे वकील के बारे में जो कि 100 वर्ष के हो चुके हैं और 1947 से प्रैक्टिस कर रहे हैं और इसके साथ ही आज कोरोना काल में वो वर्चुअल हियरिंग्स भी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, इन वकील साहब का नाम है श्री lekhraj Mehta जी। lekhraj Mehta जी राजस्थान के जोधपुर के कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं और ये कहावत कि उम्र एक संख्या है शायद इन्हीं के लिए बनी है, क्योंकि वो फ्राइडे को हंड्रेड ईयर्स के हो गए हैं, मगर इसके बावजूद उनके अंदर का जज्बा जो है वो लगातार नई चीज़ें सीख रहे हैं। जोधपुर के lekhraj Mehta जी शुक्रवार को 100 वर्ष के होने के साथ साथ कानूनी पेशे में एक बहुत ही प्रसिद्ध नाम है। उन्होंने पूर्व chief justice of India, CM और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कई न्यायाधीशों और प्रसिद्ध हस्तियों को पढ़ाया भी है। श्री मेहता 1947 से वकालत कर रहे हैं। महामारी के दौरान उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अदालत की कार्यवाहियों में भाग लेने में महारत हासिल की। पिछले साल से कोरोना के कारण अदालतें बंद हो गईं। अदालतें बंद होने के बाद उन्होंने वीडियो कॉलिंग और वीडियो मीटिंग्स भी सीखी। उन्होंने कहा कि मेरे लिए नई चीज़ें सीखने में उम्र कभी भी बाधा नहीं रही है। जो एक आदतन सीखने वाला है, जो लोगों से मिलता है और नई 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 प्रगति करता है, वो सब कुछ सीख सकता है। कोविड के प्रकोप के कारण मेहता जी कई अन्य लोगों की तरह खुद को अपने घर तक सीमित रखने के लिए मजबूर हो गए। एक इंस्टेंट स्टूडेंट की तरीके से उन्होंने अपने पोते रोमिल मेहता को अपना शिक्षक बनाया और वो अपने कामकाज की दुनिया के लिए महामारी की चुनौतियों पर काबू पाने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और audio conferencing, audio calling, video meetings की स्किल्स को सीखने लगे। उन्होंने मामले पर व्यापक रूप से रिसर्च की और अपनी टेक्निक को छोड़ा नहीं और उन्होंने अपने क्लाइंट्स के साथ वीडियो कॉलिंग के माध्यम से कन्वर्जेशंस को जारी जारी रखा। मेहता जी ने भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश आर एम लोढ़ा, न्यायमूर्ति दलबीर भंडारी, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और एम एल सिंघवी जैसी प्रसिद्ध हस्तियों को पढ़ाया है। 1921 में श्री मेहता जी का जन्म हुआ था और उन्होंने परिवार के सदस्यों से स्पेनिश फ्लू नाम की महामारी के बारे में सुना था और अब एक सदी के बाद वह महामारी के दौरान बदलती हुई दुनिया को देख रहे हैं। हालांकि उन्हें लगता है कि इंटरनेट और मोबाइल की टेक्निक की बदौलत इस बार हमारी जो दुनिया है वो रुकी नहीं है। श्री मेहता जी ने कई पेचीदा स्थितियों को संभाला है। उन्होंने बॉलीवुड सेलिब्रिटी सलमान खान का प्रतिनिधित्व भी किया है, जिन पर ब्लैक बक शिकार मामले में आरोप लगाया गया था। जैसा कि highcourt ने ब्लैक बक शिकार मामले में उनकी सज़ा पर रोक लगा दी थी, ये आप सभी को पता होगा। यहाँ तक कि जब कांग्रेस के सीपी जोशी एक वोट से विधानसभा चुनाव हार गए थे और अदालत में शरण मा-, मांगी थी, तो मेहता जी ने उन्हें कल्याण सिंह के खिलाफ लड़ने की अनुमति देने से इनकार कर दिया था। इसी तरह पूर्व उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत जी की जीत दो बार अदालत में लड़ी गई।
लेकिन मेहता जी ने सुनिश्चित किया कि उनकी जीत कायम रहे। तो फ्रेंड्स, ये थे rajasthan highcourt के वकील श्री lekhraj Mehta जी और इनके जज्बे को हम सभी का सलाम।